बस पानी में घोलो और तैयार कर लो बिना तेल का सूजी का बहुत ही चटपटा सा और टेस्टी सा नाश्ता। तो आज हम बनाने जा रहे हैं सूजी का बेहद आसान नाश्ता, जिसे आप टिफ़िन में भी ले जा सकते हैं सुबह ब्रेकफास्ट में या फिर शाम में भी बना सकते हैं। अगर आप डाइट पर हैं ना तो आप इससे एज अ लंच भी खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी बनता है। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं और आप देख सकते हैं कितना फ्लफ़ी बना है, एकदम सॉफ्ट सा नाश्ता हमारा यहाँ पे बन के तैयार हुआ है। तो आज इसे हम सूजी से बना रहे हैं। यहाँ पर मैंने एक कप सूजी ले ली है जो कि महीन वाली है। इसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे। थोड़ी सी सूजी में आप काफ़ी सारा नाश्ता यहाँ पर बना के तैयार कर लोगे। साथ ही इसमें हम ऐड कर देंगे वन टीस्पून राइस फ्लावर, इससे काफ़ी अच्छा इसका स्पॉन्ज आएगा। और वन कप हम यहाँ पर दही ऐड करेंगे और उतनी ही क्वांटिटी यहाँ पर हम पानी की भी डालेंगे। चावल का आटा अगर आप इसमें थोड़ा सा ऐड कर देते हो तो इसका फ्लेवर बढ़ जाता है और इसमें थोड़ी सी क्रिस्पीनेस भी आ जाती है ऊपर से। इसको अच्छे से हम कर लेंगे मिक्स और आप देख सकते हैं यहाँ पर जो पानी मैंने डाला है वो बहुत ज़्यादा नहीं डाला है। आप कोई भी रेसिपी बनाएं इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी करके ही ऐड करें। जब आपको ज़रूरत लगती है तो आप इसमें थोड़ा पानी और ऐड कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कर दीजिएगा। इसे कवर कर दिया था मैंने पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट बाद जब आप इसे खोलेंगे ना तो आप देखेंगे कि यहाँ पे जो सूजी है वो काफ़ी सारा पानी एब्जॉर्ब कर लेगी और बिल्कुल ड्राई सा जो हमारा बैटर है यहाँ पर हो जाएगा। अभी अगर हमें ज़रूरत लगती है तो हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी और डालेंगे। इसे अच्छे से एक बारी आपको कर लेना है मिक्स और जैसे ही ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा इसमें हम कुछ चीज़ें ऐड कर देंगे इसे और भी ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी बनाने के लिए। सबसे पहले मैंने यहाँ पर ग्रेट की हुई गाजर ले ली है और साथ ही हम इसमें डाल देंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च। यहाँ पर आप वेजिटेबल्स अपनी पसंद की ऐड कर सकते हैं। अगर आप इसमें पनीर ऐड करना चाहें तो वो भी डाल सकते हैं ग्रेट करके। थोड़ी सी प्याज ले ली है, दो टेबल स्पून हमने यहाँ पर प्याज को भी ग्रेट करके ले लिया या फिर चॉप करके ले सकते हैं आप। बारीक कटा हुआ हरा धनिया इसमें ऐड करेंगे और साथ ही इसमें हम डाल देंगे वन टीस्पून नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार इसमें डाल सकते हो। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे चिली फ्लेक्स, इससे इसका लुक बहुत अच्छा आता है और फ्लेवर भी काफ़ी तीखा सा हो जाता है। इसमें हम डाल देंगे क्वार्टर टी स्पून इसमें ऐड करेंगे काली मिर्च का पाउडर और अब इसमें हम ऐड कर देंगे, सॉरी पहले मैंने ज़ीरा पाउडर डाला था, आप काली मिर्च का पाउडर ऐड किया है। और यहाँ पर मैं इसमें पानी डालूंगी क्योंकि जो इसकी कंसिस्टेंसी है वो हम थोड़ा सा पानी डालकर एडजस्ट करेंगे क्योंकि ये काफ़ी थिक हो चुका है। और ये जो नाश्ता है ना ये फटाफट से झटपट पाँच मिनट में बन के तैयार हो जाता है फ्रेंड्स। और अगर आप बिना तेल की कोई ऐसी रेसिपी देख रहे हैं जो फिलिंग भी हो और जिसमें ऑयल का यूज़ भी बहुत ज़्यादा कम हो, तो आप इस तरह की रेसिपी हमेशा ट्राई कर सकते हैं। सुबह के ब्रेकफास्ट में स्पेशली आप इसे चटनी के साथ सर्व करें, बहुत डिलीशियस लगती है। तो वन टीस्पून तेल ले लिया मैंने यहाँ पर, गर्म होने दिया था इसे अच्छे से। इसमें मैंने हाफ टी स्पून सरसों के दाने ऐड किए हैं।
हाफ टी स्पून यहाँ पर सफ़ेद जीरा ऐड कर देंगे और साथ ही इसमें हम वाइट तिल ऐड करेंगे, इससे क्रंच बहुत अच्छा आता है। और आप अगर एक छोटा सा तड़का इसमें ये ऐड करते हैं ना तो इस रेसिपी का फ्लेवर और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। अब इसमें मैंने बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड किया है और ये जो तड़का है ये हम इसमें लगा देंगे और हमारा जो बढ़िया सा बैटर है सूजी का बन के ऑलमोस्ट रेडी हो जाएगा। फिर से इसे अच्छे से मिक्स करना है और आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं फ्रेंड्स, ना बहुत ज़्यादा थिक है और ना बहुत ज़्यादा पतली है। एक आप देख सकते हैं एक ऐसी कंसिस्टेंसी है जिससे जो हमारा बैटर है एकदम परफेक्ट बन के तैयार हुआ है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून खाने वाला मीठा सोडा। इससे क्या होगा, आपका जो नाश्ता है वो हल्का फुल्का बन के तैयार होगा, अंदर से एकदम सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनेगा और आप जब इसे खाएंगे ना तो बस ऐसा लगेगा इसे खाते ही जाएं। फ्रेंड्स, अगर रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ नीचे एक लाइक का बटन दिया गया है, इसे प्रेस प्रेस करके आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हो। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, क्योंकि आप लोग वीडियो देख लेते हो बट लाइक करना भूल जाते हो और चैनल को सब्सक्राइब तो बिल्कुल भी नहीं करते हो। तो प्लीज़ अगर आपको मेरी वीडियोज़ इन्फॉर्मेटिव लगती है तो please do subscribe my channel, इसे अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर भी ज़रूर कर दें। अब एक प्लेट हमने ले लेनी है जिसमें आपको इस बैटर को सेट होने के लिए छोड़ना है। इसे आपको अच्छे से ऑयल या फिर बटर के साथ ग्रीस कर लेना, जैसे कि मैंने कर लिया है। अब जो बनाया हुआ मिक्सचर है हम इसमें पूरा मिक्सचर ऐड कर देंगे। फ्रेंड्स, जब आप इसे बनाने जा रहे हो तभी आप इसमें सोडे का इस्तेमाल करें। अगर आप पहले से कर देते हो और बाद में बनाते हो तो सोडा पहले ही एक्टिवेट हो जाता है, फिर बाद में ये अच्छे से वर्क नहीं करता है। मीनवाइल मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई में पानी रख दिया था, आप कोई स्टैंड रख सकते हैं या फिर कटोरी रख के इसे उसके ऊपर रख दें और आपको इसे 20 मिनट के लिए स्टीम करना होता है मीडियम फ्लेम पर। इससे ज़्यादा आपको स्टीम नहीं करना होता है। तो हम इसे छोड़ देंगे 20 मिनट तक स्टीम होने के लिए और 20 मिनट बाद जब हम गैस को ऑफ कर देंगे तो हम देखेंगे ये कितने बढ़िया तरीके से स्टीम हो चुका है। अब आपको इसे कुछ देर के लिए इसी तरह से छोड़ देना है। जब ये पूरी तरह से ठंडा हो जाएगा तब हम इसे कट करेंगे। तो देखिए यहाँ पर इसे कुछ मिनट हो चुके हैं। इसके ऊपर हम लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे और ऊपर से थोड़ा सा हरा धनिया ऐड करेंगे जो इसके लुक को और भी ज़्यादा बढ़ा देगा। और हमने इसमें लाल मिर्च भी ऐड नहीं की थी, इसलिए हम थोड़ा सा मिर्च इसके ऊपर से ऐड कर देंगे और धनिया पत्ता ऐड करेंगे। इससे ये बहुत ही ज़्यादा देखने में इसका जो लुक है वो अच्छा आएगा। तो इस तरह से हमने इसके ऊपर धनिया पत्ता और ये ऐड कर दिया है फ्रेंड्स। अब इसे हम ठंडा होने के लिए छोड़ेंगे पूरी तरह से। 5 मिनट में इसे इस तरह से छोड़ रही हूँ क्योंकि हमने मिर्च और धनिया ऐड किया, अच्छे से इसके ऊपर चिपक जाएगा। उसके बाद किसी भी सरफेस पर आप इसे इस तरह से रख दें और जब ये पूरी तरह से ठंडा हो जाएगा तब हम इसे इस तरह से डिमोल्ड करेंगे। कोई भी आप चाकू ले सकते हैं जिसकी साइड्स आप इस तरह से क्लीन कर लें। और आप देखेंगे आपने इसे ऑयल से अच्छे से ग्रीस किया था ना, तो फ्रेंड्स ये बहुत आसानी से डिमोल्ड हो जाता है। और अब इसे कट कर ले अपने मनपसंद शेप में और आपका तीखा चटपटा बिना ऑयल का यहाँ पर जो नाश्ता है बन के तैयार हो चुका है। आप इसे राई चट सॉरी चटनी के साथ सर्व करें। नारियल की चटनी अगर आप इसके साथ सर्व करते हैं तो वो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है, या फिर आप इसके साथ मिर्च की चटनी जो हरी वाली आती है ना, वो भी सर्व कर सकते हैं। और अभी मैं आपको दिखाऊँगी कि ये कितना ज़्यादा स्पॉन्जी बना है। हमने इसमें कुछ भी चीज़ें ऐड नहीं की, बस थोड़ा सा सोडा ऐड किया था। और इसका टेक्सचर आप फ्रेंड्स देख सकते हैं कितना बढ़िया सा आया है। और इस तरह से अभी मैं इसे तोड़कर भी दिखाऊँगी कि कितना परफेक्ट हमारा जो suji ka nashta है यहाँ पे बन के तैयार हुआ है। ये खाने में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। अगर आप इडली खाने के शौकीन हैं ना तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें, क्योंकि जो इसका टेस्ट है वो इडली से कम नहीं आता है, इडली से बल्कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। और हमने इसमें ढेर सारी जो वेजिटेबल्स हैं वो ऐड की हैं, तो देख सकते हैं सारा का सारा नाश्ता हमने एक प्लेट पर सर्व कर लिया है। अब हम इसे तोड़कर दिखाते हैं कि अंदर से ये कितना ज़्यादा स्पॉन्जी बन के तैयार हुआ है। बिल्कुल भी कच्चा नहीं रहता है ये, अंदर से एकदम सॉफ्ट स्पॉन्जी बन के नाश्ता तैयार हो जाता है। फ्रेंड्स, अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आ गई है तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा एंड बेल आइकन भी प्रेस कीजिएगा, जिससे वीडियोस की सारी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचेगी। चलिए ट्राई कीजिए और अपना फीडबैक दीजिएगा मुझे। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.